हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम भेड़ें और भेड़िए इस चैप्टर के क्वेश्चंस और आंसर्स देखने वाले हैं। पहला रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट है, एक बार एक वन के पशुओं को ऐसा लगा कि वे सभ्यता के उस स्तर पर पहुँच गए हैं जहाँ उन्हें एक अच्छी शासन व्यवस्था अपनानी चाहिए और एक मत से तय हो गया कि वन प्रदेश में प्रजातंत्र की स्थापना हो। अब इस एक्सट्रैक्ट पे बेस्ड क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, पशु समाज में हर्ष की लहर क्यों दौड़ गई? उत्तर, भेड़ें अत्यंत ही सीधी, सरल और आशावादी थी। वे वन प्रदेश में अपने मत से अच्छी प्रतिनिधि का चुनाव चाहती थी। पशु समाज को लगा कि वन में प्रजातंत्र की स्थापना होने से सुख समृद्धि और सुरक्षा का स्वर्ण युग आएगा। इसीलिए वन प्रदेश में प्रजातंत्र की स्थापना की बात सुन पशु समाज में हर्ष की लहर दौड़ गई। दूसरा प्रश्न है, वन प्रदेश में रहने वाली भेड़ों की क्या विशेषताएँ थी? या ये सेम क्वेश्चन अलग भी आ सकता है, जैसे वन प्रदेश में विद्यमान भेड़ों के चरित्र पर प्रकाश डालिए। दोनों क्वेश्चन का एक ही आंसर आता है। उत्तर, वन प्रदेश में रहने वाली भेड़ें निहायत नेक, ईमानदार, कोमल, दयालु तथा निर्दोष पशु थी, जो घास तक को फूंक फूंक कर खाती थी। थर्ड क्वेश्चन, चुनाव के समीप होने पर भेड़ों की खुशी का क्या कारण था? उत्तर, भेड़ों की खुशी का कारण यह था कि वे सोचती थीं कि प्रजातंत्र की स्थापना के बाद हमें डर डर कर रहने की आवश्यकता नहीं होगी। वे एक ऐसा प्रतिनिधि का चुनाव चाहती थी जिससे समाज में शांति, स्नेह तथा बंधुत्व की भावना का विकास हो सके। कोई जीवधारी किसी को न सताए, कोई पशु किसी दूसरे पशु को न मारे। फोर्थ क्वेश्चन है, भेड़ियों ने क्यों सोचा कि अब संकट काल आया? या ये आ सकता है कि भेड़ियों की चिंता का क्या कारण था? उत्तर, प्रजातंत्र की स्थापना की बात से भेड़िए चिंतित थे। उन्हें अपना संकट काल समीप आता नजर आ रहा था।
भेड़ियों ने सोचा कि वन प्रदेश में भेड़ें और अन्य छोटे पशु नब्बे फीसदी है। नब्बे फीसदी मतलब नाइन्टी परसेंट। इसीलिए प्रजातंत्र स्थापित होने पर पंचायत में उन्हीं का बहुमत होगा, वे ही राज करेंगी। वे सोच रहे थे कि यदि कानून बना दिया गया कि कोई पशु किसी को न मारे तो हमें सूखी हड्डियाँ भी चबाने को नहीं मिलेंगी। सेकेंड एक्सट्रैक्ट है, हम क्या जाने महाराज, हमारे तो आप ही माए बाप हैं, हम तो कोई और सरकार नहीं जानते, आपका दिया खाते हैं, आपके गुण गाते हैं। इस एक्सट्रैक्ट पे बेस्ड फर्स्ट क्वेश्चन है, किसके मुख पर चिंता के बादल छाए हुए थे और क्यों? उत्तर, भेड़ियों के मुख पर चिंता के बादल छाए हुए थे क्योंकि वन प्रदेश में नई सरकार बनने वाली थी और भेड़ों की संख्या अधिक थी, बहुमत उन्हीं को प्राप्त होना था। यदि उन्होंने कानून बना दिया कि कोई पशु किसी दूसरे पशु को ना मारे तो हम मतलब भेड़िए क्या खाएंगे। दूसरा क्वेश्चन है, वन प्रदेश में किसके शासन पर खतरा बना हुआ था और क्यों? उत्तर, वन प्रदेश में भेड़ियों के शासन पर खतरा बना हुआ था क्योंकि भेड़ों की संख्या अधिक थी। उनके बहुमत से यदि कानून बनाया जाएगा तो उनको खाने के लिए कुछ न मिलेगा, उनको मतलब भेड़ियों को। थर्ड क्वेश्चन है, हम क्या जाने महाराज, हमारे तो आप ही माई बाप हैं। यह किसने और किससे कहा? उत्तर, हम क्या जाने महाराज, हमारे तो आप ही माई बाप हैं। यह बूढ़े सियार ने भेड़िए से कहा। वन में नई सरकार के बनने की बात से अनजान बने सियार को जब भेड़िए ने बताया कि चुनाव द्वारा नई सरकार बनाई जा रही है तो वह जानते हुए भी अनजान बना रहा और बोला, हम क्या जाने महाराज, हमारे तो आप ही माई बाप हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, उपरोक्त पंक्तियों में आपका शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है तथा यह भी बताएं कि कौन किसका दिया खाता था। उत्तर, आपका शब्द भेड़िए के लिए प्रयोग किया गया है। भेड़िए द्वारा अपना शिकार खा लेने के बाद सियार हड्डियों में लगे मांस को कुतर कर खाते थे, इसलिए सियार द्वारा कहा गया है कि आपका दिया खाते हैं, आपके गुण गाते हैं।
थर्ड एक्सट्रैक्ट है, ये बड़े काम के हैं, आपका सारा प्रसार तो यही करेंगे, इन्हीं के बल पर आप चुनाव लड़ेंगे। यह पीला वाला सियार बड़ा विद्वान है, विचारक है, कवि भी है, लेखक भी। यह नीला सियार नेता और पत्रकार है और यह हरा धर्मगुरु। बस अब चलिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, सियार को अपना गुरु किसने माना? सियार ने भेड़ियों के प्रचार के लिए क्या योजना बनाई? उत्तर, मुसीबत में फंसे भेड़िए ने बूढ़े सियार को अपना गुरु माना। बूढ़े सियार ने भेड़िए का प्रचार करने के लिए सियारों को रंगा। बूढ़ा सियार चाहता था कि रंगे सियार भेड़िए का प्रचार करें और अपनी मीठी मीठी बातों से भेड़ों को गुमराह करें, जिससे वे भेड़िए को ही चुने। सेकंड क्वेश्चन है, बूढ़े सियार ने किसके बल पर चुनाव लड़ने की बात कही? उत्तर, बूढ़े सियार ने रंगे हुए सियारों के बल पर चुनाव लड़ने की बात कही। अतः बूढ़े सियार ने भेड़िए को यकीन दिला दिया कि इन रंगे सियारों की सहायता से भेड़ियों की सरकार बनेगी। थर्ड क्वेश्चन है, बूढ़े सियार ने रंगे हुए सियारों के विषय में क्या बताया? उत्तर, बूढ़े सियार ने रंगे हुए सियारों के विषय में बताया कि आपके प्रचार प्रसार का काम ये ही करेंगे। ये बड़े काम के हैं, ये सभी भेड़ियों की सेवा करेंगे, भेड़ियों के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। बूढ़े सियार ने भेड़िए को विश्वास दिलाया कि आवश्यकता पड़ने पर जब आदमी बदल जाते हैं, फिर ये सियार क्यों नहीं बदल सकते। फोर्थ क्वेश्चन है, रंगे हुए सियारों की विशेषताओं का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। उत्तर, भेड़िए को बहुमत प्राप्त कराने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका रंगे हुए सियारों की रही। पीला सियार बड़ा विद्वान, विचारक, लेखक व कवि था। नीला सियार नेता व पत्रकार की भूमिका में था तथा तीसरा हरा सियार धर्मगुरु की भूमिका निभा रहा था। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे के और कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और आंसर्स देखेंगे।